हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। रसोई घर में कई प्रकार के अनाज मौजूद होते हैं, जिनकी मदद से अलग-अलग प्रकार के व्यंजन बनाए जाते हैं जो खाने में बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। इन्हीं व्यंजन में दाल भी शामिल होती है। दाल जितना खाने में स्वादिष्ट है, ठीक वैसे ही दाल स्वास्थ्य के लिए लिहाज से भी बेहद महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसके साथ ही ज्योतिष में दाल अहम भूमिका निभाती है। बात करें मसूर दाल की, तो ये खाने के साथ साथ ग्रह दोष के निवारण के लिए भी बहुत ज़रूरी माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में मसूर की दाल के ज्योतिष उपायों के बारे में विस्तार से बताया गया है, जिसे करने से व्यक्ति को कर्ज से छुटकारा मिलता है और उसके जीवन में चल रही परेशानियां भी दूर होती हैं। ज्योतिष शास्त्र में मंगलवार का दिन पवन पुत्र हनुमान जी का समर्पित है, इसलिए इस दिन मंगल दोष से छुटकारा पाने के लिए उपाय करना बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन मसूर दाल का दान करने से लाभ होता है और जीवन में आ रही तमाम परेशानियां भी दूर होती हैं। अगर आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं हो रही तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर मसूर की दाल जरूर चढ़ाएं। इससे आपकी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं और कर्ज से भी छुटकारा मिल सकता है। इसके साथ ही भाग्य में वृद्धि होती है। अगर आपको मेहनत करने के बाद भी करियर में सफलता नहीं मिल रही तो लाल कपड़े में मसूर की दाल, फूल और मिठाई को बांधकर नदी में प्रभावित कर दें। ऐसा करने से आपके सभी मंगल कामनाएं पूरी होंगी और करियर में भी सफलता की प्राप्ति होगी। अगर आपकी कुंडली में शनि दोष है तो शनिवार के दिन पीपल के पेड़ में मसूर की दाल अर्पित करें और शनिदेव को भी चढ़ाएं। इससे आपको लाभ होगा और आपके जीवन में आने वाली तमाम समस्याएं दूर होंगी। दोस्तों, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में अवश्य बताएं और जिन साथियों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। हरे कृष्णा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।